नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म पर और मैं saddam sir आपके साथ हुआ हूं एक नोटिफिकेशन के ऊपर चर्चा करते हुए। देखिए ये एक नोटिफिकेशन है, मैं आपको थोड़ा सा इसको बता दूं। ये एक नोटिफिकेशन है भारत सरकार यानी कि भारत राजपत्र, the gazetted of India. ये एक लेटर है जिसको हम कहते हैं, यानी कि ऐसा मान चलिए कि एक अधिसूचना है जो गृह मंत्रालय ने एक अधिसूचना दी है और ये सूचना बहुत समय से सोशल मीडिया पर चल रही है और मुझसे भी ऑफलाइन क्लासों में जो है बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने मुझसे बहुत सारे क्वेश्चंस किए और बहुत सारे डाउट हैं बच्चों के लिए। तो मैंने सोचा कि क्यों ना हमारी ऑफलाइन क्लासों में जब बच्चों के डाउट हो सकते हैं तो क्यों ना हमारा प्लेटफॉर्म जो ऑनलाइन चल रहा है, बहुत वहाँ भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको बेचारों को यहाँ पर दिक्कत आ रही होगी समझने में इस नोटिफिकेशन के थ्रू कि क्या है ये नोटिफिकेशन, ऐसा इसमें क्या हो सकता है इस नोटिफिकेशन में और क्या इसकी कंडीशन है, समझ गए। तो अब इस पर ही हम बात करने वाले हैं क्या है नोटिफिकेशन। देखिए क्या है, CRPF कांस्टेबल 2023, ये है आपका ये नोटिफिकेशन CRPF कांस्टेबल 2023। और कुल पदों की अगर हम बात करें तो अप्रोक्सली अगर ये पद हैं तो 1,30,000 है, यानी कि अगर हम यहाँ बात करें तो 1,29,929 पद हैं, 1,29,929 पद हैं। और यहाँ पर पुरुष जो पद हैं उनकी संख्या कितनी है, 1,25,262, ये पुरुषों के पद हैं। अगर महिला पदों की बात करें तो महिला पद जो हैं यहाँ पर हैं 4,667 पद महिलाओं के हैं, ठीक। ये वैकेंसी है, अभी बात करेंगे, टेंशन ना लो आप इसके बारे में, थोड़ा सा समझ लीजिए इसको क्या है। अगर योग्यता की बात करें तो मैट्रिक ये 10वीं इसकी योग्यता है और वेतनमान जो है वो ग्रेड 3 में सी ग्रुप का 21,700 रुपये से लेकर 69,100 रुपये तक का यहाँ वेतनमान है। कहीं ना कहीं बात करते हैं आयु सीमा की, इन्होंने इसमें दे रखा है, सब चीज़ें दे रखी हैं इस नोटिफिकेशन में। देख लीजिए ये आपको जो है नोटिफिकेशन, ठीक है, हम लास्ट में जो है इस नोटिफिकेशन को शो कर देंगे आपके सामने, लास्ट में जो है इस नोटिफिकेशन को बिल्कुल शो कर देंगे, आप इस चीज़ की टेंशन ना लीजिए, ठीक है। पूरी वीडियो के बाद जो हम इसको नोटिफिकेशन को आपके सामने शो करेंगे, आप उसको आराम से देख सकते हो, ठीक है। तो देखिए क्या है ये कि यहाँ पर जनरल 18 से 23 है, ठीक है, और ओबीसी जो है वो 3 वर्ष की छूट है, 18 23 के बाद भी 3 वर्ष के बाद। एससी और एसटी जो है 5 वर्ष की छूट दे रहा है यहाँ पर। तो ये तो सभी में लगभग लगभग होता है, जो आपकी 10वीं से परीक्षाएँ होती हैं उनमें लगभग ऐसा होता है, जी डी लेवल की जनरल ड्यूटी की वगैरह, ठीक है। अब बात आती है सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट कि जहाँ अग्निवीर जो पहला बैच है उसको जो 5 वर्ष का आरक्षण मिलेगा, कितना मिलेगा, भूतपूर्व सैनिक जो हो जाएंगे अग्निवीर के, उनको क्या मिलेगा, 5 वर्ष का छूट मिलेगा। और यहाँ पर अग्निवीर आगामी भूतपूर्व परीक्षा जो है उनके कितना है, 3 वर्ष। अब हम बात करते हैं एक एक बात पर जो हमारे काम की बात है, जैसे हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो बेटा हम बात करते हैं कि यहाँ पर ये भर्ती कब तक आएगी।
क्या ये भर्ती CRPF की है, क्या है ये पूरा स्तर, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये CRPF ने अपना जो भर्ती पैटर्न है, यानी कि CRPF में आ, कितने एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस पद जो हैं ये खाली हैं सामान्य ड्यूटी के। ये सामान्य ड्यूटी के पद खाली है। उन्होंने अपना कोटेशन दे दिया है, पूरी तरीके से बना कर दे दिया है कि हमारे यहाँ इतने पद जो हैं अभी खाली हैं। ठीक है, अब इतने पद खाली हैं तो ये जीडी है। अब इसकी जो तैयारी बात करते हैं, वैकेंसी कब आएगी, तो 2023 में नोटिफिकेशन है, यानी कि ये भर्ती कब आएगी, ये एसएससी के थ्रू ही भर्ती आनी है। ये किससे आनी है, एसएससी के थ्रू भर्ती आनी है। जो SSC GD exam content कराता है उसी के थ्रू जो है भर्ती आने वाली है। ठीक है, अब ये पता नहीं, इसमें कोई निश्चित डेट इन्होंने ऐसी नहीं कही कि इस तारीख से ऑनलाइन होगा या इस तारीख से ऑनलाइन होगा, कोई भी ऐसी निश्चित डेट यहाँ पर नहीं है इसकी। ठीक है, क्योंकि इसमें पूरे नोटिफिकेशन में कहीं भी ऐसा नहीं दिया है कि ये एक साथ भर्ती आएंगी या फिर ये थोड़ी थोड़ी करके भर्ती आएंगे, तीस तीस हज़ार करके आएंगे, या ये भर्ती एक साथ एक आएंगे। कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा है कि सारी भर्ती एक साथ आएंगी, अब तो हमारा सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा, लेकिन ना तो ऐसा कहीं दिया है कि सारी भर्ती एक साथ आएंगी। जबकि ये ना ये कहा है कि 2023 या 2024 में ऐसी कोई डेट दी है। इन्होंने अपना दे दिया कि CRPF में इतनी भर्ती खाली है, अब इन भर्तियों पर जो है भर्ती कराई जाए, क्योंकि CRPF तुम देखो बहुत बड़ा सेना बल है हमारा, अर्धसैनिक बल है। ठीक है, तो पहली बात तो ये यहाँ पर। फिर दूसरी है कि क्या यह भर्ती एसएससी द्वारा होगी, यानी कि दूसरा क्वेश्चन जो है वो हमारा क्या है, क्या यह भर्ती एसएससी द्वारा होगी? बिल्कुल बेशक, क्योंकि ssc gd का जो अभी जो जीडी कराती है, कांस्टेबल की भर्ती कराती है, वो एसएससी कराती है। 2010 से ये होता है लगभग, क्योंकि उससे पहले जो था प्रत्येक विभाग जो है अपनी भर्ती अपने आप कराता था। CRPF अपनी भर्ती अलग कराता था, बीएसएफ अपनी भर्ती अपने आप कराता था, एसएसबी अपनी भर्ती अलग कराता था, जीडी की और क्लर्क सभी चीज़ों की जो हमारी भर्ती वगैरह चलती थी वहाँ पर सब अलग अलग कराते थे। परंतु अब जो है ना टेंडर किसने ले रखा, सी आर एस एस सी ने लिखा, तो अभी तक हम अनुमान लगा सकते हैं कि एसएससी इसको कंटेंट कराएगी सारी परीक्षाओं को। और मतलब यह है कि ये एक बार में कराए या दो बार में कराए या तीन बार में कराए, ये अभी कोई निर्धारित है नहीं, ये अभी कोई निर्धारित है नहीं। जिन बातों को अभी तक हमारे इस नोटिफिकेशन में है, हम केवल आपको उसी के बारे में बात बता रहे हैं। ठीक है, सब्र करो, आपको मैं लास्ट वीडियो में जो है इसको आपको पॉइंट करा दूंगा। ठीक है, आप देख लेना। फिर बात करते हैं यहाँ पर कि ये परीक्षा की अगर हम बात करें, परीक्षा का स्तर क्या होगा, परीक्षा का स्तर वही होना है जो ssc gd में चलता है, क्योंकि कांस्टेबल की भर्ती मैट्रिक स्तर से है, किससे है, मैट्रिक स्तर से, तो ऐसा तो नहीं करने वाले कि यहाँ पर पेपर का लेवल बहुत टाइट टफ रख सकते हैं। ठीक है, ये भर्ती 2023 में है, 2023 में या फिर 2023 के बाद आएगी। ये भी कुछ बच्चों ने क्वेश्चन में से पूछे थे कि, कि 2023 में आएगी या 2023 के बाद में आएगी। तो देखिए फिलहाल में अभी तो कोटेशन 2023 का है और अभी माह चल रहा है चौथा, अभी हाँ यहाँ से आठ माह अभी और बाकी हैं और आठ माह में हो सकता है कि ये भर्ती 2023 में हो जाए, और 2023 में ना हो तो 2023 और 2024 में भर्ती करा दी जाए CRPF में। क्या पता ये एक साथ ही एसएससी पूरे भर्ती कराने का कंटेंट मतलब ठेका ले ले, यानी एसएससी सारी करा सकती है। अभी हम केवल अनुमान लगा सकते हैं। आपको जो भी कोई बात बता रहा है वो क्या कर रहा है, केवल अनुमान कर रहा है, क्योंकि इस नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ नहीं है कहीं भी। इस नोटिफिकेशन में ऐसा कहीं कुछ नहीं लिख रहा है। पूरा नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद, अब ये तो बहुत सारे लोगों ने उसी दिन जिस दिन नोटिफिकेशन आया उसी दिन का आप पढ़ा, हमने आपको इसको पूरी तरीके से एनालिसिस किया है। अब पूरा एनालिसिस करने के बाद, इस पूरा नोटिफिकेशन को एनालिसिस करने के बाद जब ये आपको हम इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है। ऐसा मत सोचना कभी आप सोचो मिठाई बांट दो कि एक लाख उनतीस हज़ार भर्ती एक साथ ही होनी है। तो ये 2023 में भी हो सकती है या फिर 2023 के बाद भी आ सकती हैं। परीक्षा कब तक होगी, ये भी एक बच्चे ने क्वेश्चन मुझसे पूछा था, क्या परीक्षा कब तक होगी। तो देखिए परीक्षा का कोई अभी अनुमान नहीं कह सकते कि कब तक परीक्षा होनी है, क्योंकि जब भर्ती निकलेगी उसी के बाद परीक्षा होगी। क्योंकि अधिकांश पहले ऐसा होता है, अब तो पहले एसएससी में ये होता था कि सबसे पहले एसएससी जब एग्जाम शुरू कराए थे तो परीक्षा क्या होता था, पहले फिजिकल होता था, फिर उसके बाद परीक्षा होती थी, जब मेडिकल होता था फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मतलब फाइनल हो जाती थी। अब जो होता थोड़ा सा अलग कर दिया है। अब सबसे पहले आपका परीक्षा होगी, पेपर जैसे जैसे ऑनलाइन होता है उसके बाद परीक्षा होती है, परीक्षा होने के बाद में फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, और उसके बाद में आपका मेडिकल होता है, ठीक है। उसके बाद में फाइनल कट ऑफ भी लगता है। फिलहाल में इनके बीच में भी कट ऑफ कट ऑफ निकलते रहते हैं, मगर अंततः फाइनल कट ऑफ होता है, ठीक है, अंततः फाइनल कट ऑफ होता है। तो ये थोड़ा सा परीक्षा का कहना तो अभी उचित नहीं है, इसको हम कह सकते हैं, परंतु आप थोड़ा ये ध्यान रखिए कि कुछ इतना कर, कह सकते हैं हम यहाँ पर कि कुल पद इतने हैं, यहाँ माइंड में इतना रखो कि पद इतने हैं, और अगर कोई भी आपको बता रहा है कि मार्च में वैकेंसी, सॉरी जुलाई में वैकेंसी, सितंबर में वैकेंसी, तो ऐसा कुछ नहीं, वो सब अपने तरफ से बता रहे हैं कि सर कि मैं बता रहा हूँ आपको ऐसा है और वैसा है, ऐसा कुछ नहीं है, कहीं भी ऐसा नोटिफिकेशन में नहीं है। जब तक कोई बात नोटिफिकेशन ना हो ऐसी कुछ, तो जब तक कहना उसको उचित नहीं है, समझ गए नहीं। बहुत सारा डाउट था, अगर आपको कोई और भी डाउट है तो पूछ सकते हो, मगर हाँ एक बात और समझिए, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, इसमें इसमें देखिए एक पैरा है, पैरा नंबर जब मैं आपको इसे दिखाऊंगा तो पैरा नंबर आप पढ़ना, पैरा नंबर जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है आपको पैरा नंबर अट्ठारह। इसमें दे रखा है इन्होंने पूरे, सॉरी पैरा नंबर सात, पैरा नंबर सात में दे रखा है इन्होंने कि सीधी भर्ती किए जाने वाले अभ्यर्थियों के लिए अपेक्षित योग्यता व अन्य अर्हताएँ क्या होंगी। तो इनने केंद्र सरकार या राज्य स्तर मान्यता प्राप्त किसी बोर्ड या विश्वविद्यालय मैट्रिक या तुल्य अथवा तुल्य अथवा होना चाहिए कुछ भी। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल कांस्टेबल साधारण ड्यूटी के पद पर भर्ती के लिए शारीरिक और चिकित्सा मापदंड केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर विहित स्कीम अनुसार लागू होगा। ये भी बहुत अच्छी बात है इन्होंने। भर्ती के लिए विज्ञापन में उल्लेखित कांस्टेबल भर्ती के लिए यथाविहित शारीरिक दक्षता परीक्षा में लिखित परीक्षा के अर्थ होना चाहिए। यानी कि सबसे पहले क्या है कि यहाँ पर पहले पेपर कराने वाले हैं, क्या कराने वाले हैं, पेपर कराने वाले हैं। और पेपर कराने के बाद ये कहा है ना कि लिखित परीक्षा में, लिखित परीक्षा में आहार आहार होना चाहिए, यानी कि क्वालिफाई करना चाहिए, होना चाहिए। लिखित परीक्षा उन्होंने पास कर रखी होगी जब जाकर वो फिजिकल आपका टेस्ट दे पाएगा। फिर नीचे टिप्पणी करके लिखा है, भूतपूर्व अधिक अग्निवीरों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में छूट प्रदान की जाएगी।
तो ये भी थोड़ा अच्छा है, शारीरिक दक्षता में क्या होगी, छूट प्रदान यहाँ से की जाएगी इस पर, ठीक है। इसके ऊपर का पैरा छः है, उसमें कहा गया अट्ठारह से तेईस वर्ष के के बीच की आयु वर्ग होगा, परंतु अनुसूचित जाति व जनजाति के लिए पाँच वर्ष और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन वर्ष की शिथिलता दी जाएगी। बहुत अच्छा। आयु सीमा अवधारित करने के लिए निर्णायक तिथि वह होगी जो चार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा विज्ञप्ति की जाएगी। तो देखिए यहाँ से ये क्लियर हो गया कि कौन भर्ती कराएगी, कर्मचारी चयन आयोग, यानी कि एसएससी कराएगी। ये बात क्लियर कर दी ना, कर दी इसमें देखो किसने कर दी है, एसएससी ने क्लियर कर दी यहाँ पर कि कर्मचारी चयन आयोग जो है विज्ञापन करेगा। तो देखिए एसएससी ने ये कह दिया कि एसएससी इस चीज़ को करेगी। फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि भूतपूर्व अग्निवीरों के पहले बैच के अभ्यर्थियों के लिए ऊपरी आयु सीमा पाँच वर्ष तक शिथिल की जाएगी। और नेक्स्ट में लिखा हुआ भूतपूर्व अग्निवीरों में अभ्यर्थियों के लिए ऊपरी आयु सीमा तीन वर्ष तक शिथिल की जाएगी, ठीक है। यानी कि पहले वर्ष बैच के बाद जो भी होगा तो उसमें क्या किया जाएगा, वो तीन वर्ष की छूट दी जाएगी उसमें। इतना यहाँ से हमने कह सकते हैं इसमें। फिर लास्ट टाइम में जो दे रखा वो टिप्पणी दे रखी है और कुछ ऐसा है नहीं इसमें, बस इतना ही लास्ट है। तो इतनी जो है ये जानकारी आपको इसमें देनी थी। तो दोस्तों अभी तक तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो ये भर्ती इतनी खाली है, CRPF के पास है इतनी भर्ती। CRPF एसएससी से को अपना इन्होंने कोटेशन दिया, राजपत्र दिया, गृह मंत्रालय को सौंपा है कि हमें इतनी वैकेंसी अभी करानी है, इतने पद यहाँ पर जीडी के खाली हैं, एक लाख उनतीस हज़ार आपका नौ सौ उनतीस, ठीक है। अब एसएससी इसकी भर्ती कराएगी। अब देखो आप इंतजार करें, जैसे भी कोई नोटिफिकेशन आता है विज्ञापन को लेकर हम आपको ये कराएंगे। बट ये विज्ञापन ठीक ठाक है, क्योंकि विज्ञापन ठीक कब होता है, विज्ञापन जब ठीक होता है जब उसमें विज्ञापन संख्या पड़ी होती है। तो इसमें विज्ञापन संख्या जो है आपकी पड़ी हुई है, ठीक है, वो आपको अभी हम देख लेते हैं, तो सब करा देंगे यहाँ पर, ठीक है। अब आप इसको देख लीजिए कि क्या है ये आपका नोटिफिकेशन, राजपत्र अधिकारी क्या है, ये क्या कह रहा है, आप इसको गौर से देख लीजिए। हम आपको इसको करते हैं सोशल। देखिए नेक्स्ट पेज में देखो क्या क्या है इसमें। तो इससे ये हमारा प्रमाणित हो चुका है कि देखिए कि नोटिफिकेशन जो है पूरी तरीके से बढ़िया नोटिफिकेशन है, अच्छा नोटिफिकेशन है, जिससे कि हमें अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चलो मिलते हैं कहीं और अपनी किसी अन्य जानकारी के साथ। और हमारे चैनल से जो भाई पहली बार जुड़े हैं और हम सारे हमसे जो पूरी तरीके से संतुष्ट हैं इस बात से, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आपको आने वाला नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।